Dear students, welcome to the STP Computer Education. Students, आज की इस वीडियो में हमें CSS3 का चैप्टर नंबर सेवन animations चैप्टर का पार्ट सेवन कंटेन करना है। स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो के अंदर animations के अंदर इस Progress Bar को बनाना सीखेंगे कि किस तरह से ये Progress Bar बनाया जाता है और एनिमेट करवाया जाता है और कैसे इसे हम अपनी website में यूज़ कर सकते हैं। ओके, सो चलिए शुरू करते हैं इस Progress Bar को बनाना। ओके, सो हम अपने टेक्स्ट एडिटर सॉफ्टवेयर में आ जाएंगे और मैंने क्या किया है इस फोल्डर को मीन्स यहाँ पे देखिए अपने CSS प्रोजेक्ट के अंदर CSS3 प्रोजेक्ट के अंदर जो animation नाम का फोल्डर बनाया था उसी के अंदर मैंने एक Progress Bar का फोल्डर बना रखा है और उसी में मैंने इमेजेस, स्टाइल और इंडेक्स फाइल बना के रखी है और यही फोल्डर को मैंने यहाँ अपने टेक्स्ट एडिटर के अंदर ओपन कर रखा है। ओके, सो आपको भी इसी तरह से डॉक्यूमेंटेशन कर लेनी है। और यहाँ पे देखिए index dot H T M L है और स्टाइल डॉट सी एस एस है। इस सी एस एस फाइल को मैंने अपने इस index dot H T M L के साथ लिंक कर दिया है। ओके, ताकि जो भी मैं सी एस एस का कोड करूँ वो इस index dot H T M L में वर्क करने पाए। ओके, तो चलिए अब हम बनाते हैं एक Progress Bar को। ठीक है, सो Progress Bar बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले एक बॉक्स बनाना होगा और इसके अंदर मैं एक क्लास को सेट कर देता हूँ जिसका नाम रखता हूँ प्रोग्रेस। ओके, आप इसे सेव कर लो। ओके, अब आप आओ style dot C S S में और इस Progress Bar के कवर को, ठीक है, आप इसे डिज़ाइन करो। Style dot C S S में मैं आता हूँ और यहाँ पे मैं चूज़ कर लेता हूँ प्रोग्रेस। ओके, मैं इसकी विड्थ पास कर देता हूँ 500 पिक्सल्स। ओके, इसकी मैं हाइट रख देता हूँ 40 पिक्सल। ठीक है, इसमें मैं बैकग्राउंड कलर पास कर देता हूँ शार्प डी डी डी। जो सेव करके रन करते हैं और देखते हैं कि किस तरह से हमें अभी प्रीव्यू होता है। सो देखिए मैं आ गया यहाँ पे ब्राउज़र में और मैंने इसे रन किया तो ये कुछ इस तरह से हमें प्रीव्यू दिख रहा है। ठीक है, मैं इसकी हाइट थोड़ी सी और कम करूँगा। सो यहाँ पे आ जाइए, 40 है, मैं यहाँ पे इसकी जो विड्थ है 30 पिक्सल करके रन करता हूँ। सो अब थोड़ा ठीक लग रहा है। इसकी विड्थ मैं थोड़ी सी और बढ़ा दूँगा, 500 है, यहाँ मैं इसकी विड्थ 600 कर दूँगा और रिलोड करूँगा। ठीक है, इसको मैं सेंटर में दिखाना चाहता हूँ, तो आप क्या करोगे, सेंटर में दिखाने के लिए आप इसमें पास करोगे मार्जिन ज़ीरो ऑटो का, ठीक है। सो मैं यहाँ ज़ीरो नहीं डाल रहा हूँ, ज़ीरो डालने का मतलब होता है टॉप और बॉटम से ज़ीरो मार्जिन देना, लेकिन मैं यहाँ से 200 पिक्सल टॉप और बॉटम से मार्जिन पास कर देता हूँ और लेफ़्ट और राइट से ऑटो पास कर देता हूँ। लेफ़्ट और राइट से अगर आप ऑटो पास करते हो तो वो अपने आप ही सेंटर में आ जाएगा, ठीक है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। अब मैं क्या करता हूँ, जो यहाँ बैकग्राउंड कलर है वो कुछ ज़्यादा ही डार्क हो रखा है। यहाँ पे मैं इसके जो बैकग्राउंड कलर है उसे मैं थोड़ा सा और लाइट ले लेता हूँ। सो मैं यहाँ पे पास करता हूँ E F E F E F, okay. अब सेव करके रन करता हूँ और देखता हूँ कैसा लाइट दिख रहा है। ओके, सो इतना लाइट ठीक है आपका बैकग्राउंड कलर। मैं चाहता हूँ कि जो इसके कॉर्नर्स हैं थोड़े राउंडेड हो जाएं, तो उसके लिए आप क्या करोगे, इसी प्रोग्रेस में आप पास करोगे बॉर्डर रेडियस प्रॉपर्टी का। सो मैंने यहाँ पे पास कर लिया बॉर्डर रेडियस और 10 पिक्सल मैं इसमें वैल्यू पास कर देता हूँ और सेव करके रन करता हूँ तो देखिए आपको जो ये Progress Bar है वो साइड से गोलेकार में नज़र आएंगे। मैं थोड़ा सा और इनका राउंडेड बढ़ा देता हूँ, यहाँ पे पास कर देता हूँ 20, सेव करके रन करता हूँ तो देखिए कुछ इस तरह से आपको ये नज़र आएगा, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इसके अंदर जो प्रोग्रेस होगा कलर वाला बॉक्स उसको बनाना है, ठीक है। तो आ जाइए जरा index dot H T M L के अंदर और इस डिव के अंदर एक और डिव को बनाओ, ठीक है। और उसमें आप क्या करो, क्लास की वैल्यू पास कर दो progress bar, progress hyphen bar मैंने इसकी वैल्यू सेट कर दी, ओके। अब मैं क्या करूँगा, स्टाइल डॉट सी एस एस में आऊँगा और Progress Bar को सेलेक्ट करूँगा, Progress Bar, ओके। इसमें मैं विड्थ डाल देता हूँ ज़ीरो परसेंट, या फिर अभी आपको दिखाने के लिए मैं इसमें फिफ्टी परसेंट विड्थ इसमें डाल देता हूँ। इसमें मैं हाइट पास कर दूँगा थर्टी पिक्सल, ओके। और यहाँ पे जो बैकग्राउंड कलर है मैं पास कर देता हूँ वॉलेट या फिर ब्लू पास कर देता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे बैकग्राउंड कलर जो है इसका ब्लू पास कर दिया, ठीक है। मार्जिन वगैरह आपको देने की कोई ज़रूरत नहीं क्योंकि हम उसी बॉक्स के अंदर ही उसे बना रहे हैं, ठीक है। हाँ, आप इसमें क्या करो, बॉर्डर रेडियस पास कर दो। सो मैं यहाँ पे बॉर्डर रेडियस पास कर देता हूँ ट्वेंटी पिक्सल और सेव करके इसे रन करता हूँ, देखता हूँ कैसा आपको प्रीव्यू होता है। सो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे पूरा सही तरीके से जो आपका प्रोग्रेस है वो प्रीव्यू हो रहा है। लेकिन मैं क्या चाहता हूँ, ये एनिमेटेड होता हुआ आपको दिखाई दे, मीन्स ज़ीरो से स्टार्ट हो और ये हंड्रेड परसेंट तक जा करके आपको दिखाई दे। तो अब ये कैसे बनेगा जो वो देखिए, ठीक है।
मैं क्या करूँगा, हमें animation देनी पड़ेगी Progress Bar के अंदर, क्योंकि मैं किसको एनिमेट करवाना चाहते हूँ, जो ये ब्लू वाला आप बॉक्स देख रहे हो अंदर, इसको हम एनिमेट करवाना चाहते हैं। तो आप क्या करोगे, इसी ब्लू वाले में एनिमेटेड प्रॉपर्टी का यूज़ करोगे। सो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, animation प्रॉपर्टी का यूज़ करूँगा। ओके, और यहाँ पे मैं animation का नाम डिफाइन कर देता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे नाम डिफाइन कर देता हूँ लोड, ठीक है। कितने सेकंड तक आपका ये animation चले, मैं कहता हूँ फाइव सेकंड तक ये जो animation है वो चलनी चाहिए। कितनी बार चले, ये अनलिमिटेड टाइम चले। तो आप यहाँ पे पास करोगे इन्फिनिटी, ओके, सो इन्फिनिटी नहीं इन्फानाइट, ठीक है, इन्फानाइट है ये। अब हम क्या करते हैं, सिंपल से इसमें एक्शन को डिफाइन करते हैं। एक्शन डिफाइन करने के लिए आपको क्या करना होगा, at the rate keyframes method का यूज़ करना होगा, ठीक है। सो मैंने यहाँ पे यूज़ कर लिया at the rate keyframes और इसमें animation का नाम डाल देता हूँ लोड। और यहाँ पे मैं क्या करूँगा, पहले क्राइटेरिया डिफाइन करूँगा, एक्शन डिफाइन करूँगा कि जो ज़ीरो परसेंट जब हो मेरा तब यहाँ पे क्या होना चाहिए। सो मैं चाहता हूँ ज़ीरो परसेंट पे इस Progress Bar का जो विड्थ है वो ज़ीरो परसेंट होना चाहिए। सो मैंने यहाँ पे विड्थ पास कर दी ज़ीरो परसेंट, ठीक है। और हंड्रेड परसेंट पे क्या हो, इसकी जो विड्थ है वो हंड्रेड परसेंट में कन्वर्ट हो जाए, सिंपल से कुछ इस तरह से। आप इसे सेव करिए और यहाँ पे जो मैंने विड्थ फाइव फिफ्टी परसेंट डाली है ना, आप यहाँ पे भी इसे ज़ीरो परसेंट कर दीजिए। सेव करिए और यहाँ पे आप रन करके चेक करिए। ओके, देखिए, सो आपकी जो animation है वो वर्क नहीं करी। चलिए देखते हैं क्या क्या प्रॉब्लम है यहाँ पे। सो यहाँ पे देखिए जो इनफाइनाइट हमने लिखा है उसकी स्पेलिंग गलत है, यहाँ पे इन्फिनिटी हमने कर दिया था, यहाँ पे इनफाइनाइट आएगा, ठीक है। अब आप इसे सेव करिए और यहाँ पे रन करके इसे चेक करिए। तो ये देख रहे हैं किस तरह से आपका ये Progress Bar एनिमेट होता हुआ आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इस Progress Bar का यूज़ हम अपनी website में करेंगे और कैसे करेंगे ज़रा वो ध्यान से देखिएगा और समझने की ज़रा इसकी लॉजिक को कोशिश करिए। जैसे कि मेरी एक website है, ठीक है, उस website के ऊपर हम इस लोडर को प्रेजेंट करेंगे। हम ये चाहते हैं जब तक हमारी जो website है वो पूरी तरह से लोड नहीं हो जाती तब तक ये Progress Bar आए, और जैसे ही हमारी जो website है पूरी तरह लोड हो जाए वैसे ही ये Progress Bar रिमूव हो जाए। सो, उसके लिए हम क्या करेंगे, हम इसी सी एस एस थ्री के माध्यम से ही उसको बनाएंगे और जो कि website होती है, लोडिंग टाइम जो website का होता है वो हम सी एस एस थ्री के अंदर नहीं जांच सकते हैं, ठीक है। अगर हमें जानना है कि हमारी website कितने सेकंड्स में लोड हो रही है तो उसके लिए आपको PHP जैसी लैंग्वेज को पढ़ना होगा, तब जाके आप जान पाओगे कि जो आपकी website है कितने समय में लोड हो रही है। लेकिन यहाँ पे हम क्या करेंगे, सिर्फ एक सिंपल सा अंदाज़ा लगाएंगे कि जो आपकी website है कितने सेकंड में लोड हो रही है और उसी सेकंड को हम डिफाइन करेंगे। जैसे कि मैं आपको बता दूं कि जो कोई website होती है वो ज़्यादा से ज़्यादा थर्टी सेकंड्स लेती है आ, लोड होने में, ठीक है। थर्टी सेकंड से अगर वो ज़्यादा लेती है तो टाइम आउट या फिर एरर का मैसेज आ जाता है। सो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे एक website बनाएंगे और उस website को छुपा देंगे, ठीक है, और फिर उसे तब प्रीव्यू करवाएंगे जब ये हमारा पूरा लोडर प्रेजेंट हो जाए। तो चलिए देखिए हम उसको कैसे करने वाले हैं। तो यहाँ आइए index dot H T M L के अंदर, ये देख रहे हैं आप हमारा ये Progress Bar है, ठीक है, जो हमने बनाया था। इसको आप क्या करोगे, कंट्रोल एक्स के साथ आप इसे कट करो और यहाँ पे डिव बनाओ, ठीक है, और इसमें आप क्लास पास कर दो बॉक्स, ठीक है, और इस बॉक्स के अंदर आप क्या करोगे, इस Progress Bar को रख दोगे, ठीक है। अगर अभी मैं सेव करके रन करूँगा तो भी आपको ये ऐसा ही दिखाई देगा, कोई चेंजेस आपको देखने को यहाँ पे नहीं मिलेगा। बस होगा क्या, जो ये बॉक्स है आप देख रहे हो, इस बॉक्स के अंदर आपका Progress Bar आ जाएगा, ठीक है। अभी थोड़ी देर के लिए आप इस बॉक्स की कोडिंग को भूल जाओ, ठीक है। इसे मैं यहाँ से इसे कट कर देता हूँ। अभी क्या है, हमारे पास पूरी फ्रेश बॉडी देख रहे हो यहाँ पे, अभी यहाँ पे देखो कुछ भी नहीं आ रहा, ठीक है। लेकिन अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एक website को बनाता हूँ। जैसे website का एक कंटेंट ही मैं बना देता हूँ। जैसे एच वन से मैंने यहाँ पे कुछ राइट कर दिया, जैसे मैंने राइट कर दिया H T P computer education, ठीक है, राइट कर दिया। सेव करके अगर मैं यहाँ पे रन करूँ इसको तो देखो आपको ये website दिख रही है। मैं चाहता हूँ ये तब दिखे जब ये पूरी तरह से लोड हो जाए या फिर दस सेकंड के बाद दिखे, ठीक है। तो उसके लिए आप क्या करोगे, जो हमने अभी बॉक्स बनाया था उसको आप सबसे नीचे लास्ट में रखोगे, ठीक है, ये बॉक्स को, ओके, समझ रहे हैं, इस बॉक्स को आप सबसे लास्ट में रखोगे और इसी बॉक्स के अंदर आपका जो Progress Bar आपने बनाया है उसको भी आप रखोगे। अब हम क्या करेंगे, इस बॉक्स को, इस बॉक्स से हम लोग अपने इस पूरी बॉडी को ढक देंगे। कैसे ढकेंगे ज़रा वो देखिए। यहाँ आइए नीचे और यहाँ पे आप बॉक्स को ऐसे सेलेक्ट कर लो और जो इसकी विड्थ है वो डाल दो आप हंड्रेड परसेंट और हाइट भी डाल दो आप यहाँ पे हंड्रेड परसेंट, ठीक है। बैकग्राउंड कलर आप इसका राइट कर सकते हो वाइट, या फिर मैं अभी फ़िलहाल के लिए आपको दिखाने के लिए यहाँ पे रेड पास कर देता हूँ। अब मैं रिलोड करता हूँ तो देखो ओके, प्रॉब्लम थोड़ी सी आ रही है यहाँ पे कि ये पूरी हाइट में ये कन्वर्ट नहीं हुआ, ठीक है। चलो देखते हैं क्यों नहीं हुआ पूरी हाइट में कन्वर्ट, क्योंकि हमने यहाँ पे हाइट जो है हंड्रेड परसेंट पास कर रखी है।
देखिए इसलिए नहीं हुआ क्योंकि इसकी लेयर जो है वो अनलॉक नहीं है। सो आपको क्या करना होगा, इस बॉक्स की जो लेयर है वो आपको अनलॉक करनी पड़ेगी। सो हम यहाँ पे क्या करेंगे, पोजीशन का यूज़ करेंगे और पोजीशन एब्सोल्यूट के माध्यम से इसकी लेयर को अनलॉक कर देंगे और इसको हम टॉप से ज़ीरो रखेंगे और लेफ़्ट से भी ज़ीरो रखेंगे। अब मैं इसको सेव करके रन करता हूँ तो देखो जो आपका ये बॉक्स है उसने क्या किया है, हमारे पूरी बॉडी को कवर कर लिया है, जिससे कि आपकी जो website थी जो यहाँ दिख रही थी वो दिखना बंद हो गई है। अब वो कब दिखेगी, जब ये आपका जो लोडर है पूरी तरह यहाँ पे फिल हो जाएगा तब वो दिखना शुरू होगी। तो उसके लिए अब आप क्या करोगे, आपको animation ही डिफाइन करनी होगी। ठीक है, animation डिफाइन करेंगे हम किस में, इस बॉक्स के अंदर। सो आप क्या करो, इस बॉक्स में animation प्रॉपर्टी का यूज़ करो और यहाँ पे animation पास करो। ठीक है, सो मैं यहाँ पे animation का नेम दे देता हूँ, बॉक्स ही इसका नाम दे देता हूँ animation का नेम, और यहाँ पे सेकंड्स पास कर देता हूँ कि ये दो सेकंड में गायब हो जाए। ठीक है, या फिर टेन सेकंड यहाँ पास कर देता हूँ। ठीक है, या फिर एक सेकंड ही पास है, हाँ दो सेकंड ठीक रहेगा। ठीक है, टू सेकंड्स मैंने यहाँ पास कर दिया और यहाँ वैल्यू मैं टाइप कर देता हूँ इनफाइनाइट। लेकिन इनफाइनाइट टाइप करूँगा तो बार बार हाइड होगा, तो मैं यहाँ पे अभी इनफाइनाइट टाइप नहीं करने वाला हूँ। ओके, सो अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर keyframes को डिफाइन करेंगे। सो मैंने यहाँ लगाया at the rate keyframes. Okay, और यहाँ पे मैं animation का नेम पास कर देता हूँ बॉक्स। ठीक है, इसके बाद मैं क्या करूँगा, यहाँ पे ज़ीरो परसेंट पे क्या हो, ज़ीरो परसेंट पे जो ये बॉक्स है वो हाइड हो जाए। सो हम क्या करेंगे, इस ज़ीरो परसेंट पे इस बॉक्स में पास कर देंगे डिस्प्ले नन। ओके, डिस्प्ले आप नन पास कर दो, सिंपल से जो ये आपका बॉक्स होगा पूरा हाइड हो जाएगा ज़ीरो परसेंट पे, और ये हंड्रेड परसेंट तक आपका डिस्प्ले नन इस पर वर्क करना चाहिए। तो आप यहाँ पे डिस्प्ले नन इसमें भी पास कर दो। ओके, अब आप इसे सेव कर लो और रन करके चेक करो क्या ये वर्क कर रहा है या नहीं। सो देखो मैंने इसे रन किया और इस तरह से देखो चेक किया। सो ये देखो वर्क नहीं कर रहा है। क्यों नहीं वर्क कर रहा है वो ज़रा हम देखते हैं। स्टूडेंट्स, आप ऐसा करिए, डिस्प्ले नन की जगह हम दूसरी प्रॉपर्टी यहाँ पे लगाएंगे बॉक्स को हाइड करने के लिए। जैसे कि एक और प्रॉपर्टी होती है, मैंने आपको सिखाई थी ओपेसिटी। सो मैं यहाँ पे इसमें ओपेसिटी पास कर देता हूँ ज़ीरो, और इस हंड्रेड परसेंट वाले में भी मैं ओपेसिटी पास कर दूँगा ज़ीरो, ठीक है। अब आप इसे सेव करके रन करिए और अब चेक करिए क्या ये वर्क करता है या नहीं। सो देखिए इसने वर्क कर लिया, लेकिन देखो क्या प्रॉब्लम आई, ये दोबारा से वापस आ गया, ठीक है। सो हम चाहते हैं कि ये दोबारा वापस ना आए, मतलब हंड्रेड परसेंट पे जैसे ओपेसिटी ज़ीरो हो जाती है तो वो यहीं पे रुक जाए, ठीक है। सो ये कैसे होगा ज़रा वो देखिए। सो आपको क्या करना होगा, यहाँ पे आइए बॉक्स में और यहाँ पास करिए animation hyphen fill hyphen mode property को और यहाँ वैल्यू पास करिए फॉरवर्ड, ठीक है। इसे पास करने से क्या होता है कि जो भी आपकी animation हुई है वो हंड्रेड परसेंट पे स्टॉप हो जाती है और वो दोबारा नहीं आती है, ठीक है। सो देखिए यहाँ पे मैं रिलोड करता हूँ तो देखो अब एक बार animation हो गया, जो आपका पेज था रेड वाला वो वापस नहीं आया, ठीक है। क्यों नहीं आया? क्योंकि हमने इसमें क्या पास कर दिया, animation फिल मोड फॉरवर्ड्स, ठीक है। अब यहाँ देखो हमने टू सेकंड डाल रखा है, यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, देखिए यहाँ पे देखो आपका फाइव सेकंड तक पहले animation लोड होता है और मैं चाहता हूँ पाँच सेकंड के बाद ही मेरी website खुले, लेकिन अभी क्या हो रहा है, पाँच सेकंड से पहले ही मेरी जो website है वो ओपन हो जा रही है, ठीक है। सो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पे मैं फाइव सेकंड ही पहले डिफाइन कर देता हूँ और यहाँ पे मैं एक और प्रॉपर्टी को पास करूँगा animation डिले, ठीक है, कि जो ये बॉक्स हाइड हो वो कब हाइड हो, जब मेरा लोडर हंड्रेड परसेंट फुल्ली यहाँ पे आ जाए, ठीक है। सो मैं यहाँ पे पास कर देता हूँ animation डिले प्रॉपर्टी को और यहाँ वैल्यू पास कर देता हूँ फाइव सेकेंड, मीन्स पाँच सेकेंड के बाद ही जो ये वाली प्रॉपर्टी है ये वर्क करने पाए। तो मैं इसे सेव करके रन करता हूँ, जो ध्यान से देखिएगा। तो देखिए ये पहले लोडर पूरा तरीके से लोड होगा और उसके बाद ही जा कर के ये रिमूव होगा, ठीक है। सो आई थिंक आपको समझ में आ गया कि किस तरह से आप लोडर को बना सकते हो। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, जो बैकग्राउंड कलर मैंने रेड दिया है इसको मैं वाइट पास कर देता हूँ इसके अंदर, ठीक है। अब सेव करके रन करता हूँ तो जो ध्यान से देखिए आपको कुछ इस तरह से ये प्रीव्यू होगा, ठीक है। आई थिंक आपको वीडियो समझ में आया होगा और अगर नहीं आया तो आप इस वीडियो को दोबारा से एक बार देखिए और अगर कुछ प्रॉब्लम आती है, animations अगर सही से समझ में नहीं आया है तो आप क्या करिए, आप हमें कॉल करिए, हम आपकी सभी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर देंगे। Okay, so thanks for watching our video, have a nice day.